आज की वीडियो में हम लोग बैंगन के पौधे की 3G cutting करना सीखेंगे और हम ये भी बताएँगे 3G cutting का मतलब क्या होता है, हमारे पौधे पर 3G cutting क्यों की जाती है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Rk gardening YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत हम किए देते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये बैंगन का पौधा है और ये मैंने अपने खेत में लगाया हुआ है। यदि आपने अपने गमलों में लगाया हो तो आप उसकी भी 3G cutting कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं जो बैंगन का पौधा है उसकी अच्छे से ग्रोथ चल रही है और पौधा भी आपको हेल्दी नज़र आएगा। तो अब हम इस पौधे की 3G cutting करेंगे। उससे पहले हम जानेंगे 3G cutting का मतलब क्या होता है। तो 3G cutting का मतलब ये होता है, जब हम अपने पौधे की 3G cutting कर देते हैं तो एक जगह से तीन शाखाएं निकलना शुरू हो जाता है, तो हमारे पौधे पर ज़्यादा फल आने के चांस बन जाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं एक शाखा को ऊपर से तोड़ दूंगा, तब तोड़ने के बाद में वहाँ से तीन शाखा का चुनाव होगा, तो हमारे पौधे पर ब्रांच भी काफ़ी हो जाएंगी और पौधे पर फल भी ज़्यादा आने लगेंगे। तो 3G cutting का यही मतलब होता है। तो आप देख रहे हैं कि पूरी तरह से पौधे पर ऊपर से नीचे तक आपको नई ग्रोथ आपको नज़र आ रही होगी, यानी इस पौधे की ग्रोथ है जो कि सही चल रही है। तो चलिए दोस्तों अब हम इस पौधे की 3G cutting किए देते हैं। आपको करना क्या है, जो ऊपरा सिरा है वहाँ से आपको इस तरह से पौधे की जो नई शाखा निकल रही है छोटी-छोटी, तो उन्हें हमें ख़त्म कर देना है पौधे से। इस तरह से जब हम अपने पौधे पर जितनी भी ऊपर जो शाखाएं निकल रही हैं उन्हें हम हटा देंगे। इसी को 3G cutting बोला जाता है। अब आपको इस पौधे पर एक फूल भी नज़र आ रहा होगा, यानी इस पर एक बटसा जो आप देख रहे हैं, तो इस तरह से हमने वो पौधे से हटा दिया है। अब हम इसके नीचे की तरफ चलते हैं। काफ़ी ये फैला हुआ पौधा है, तो हम इसे थोड़ा नीचे से भी करके देखेंगे क्या इसका हमें अपडेट कितने दिनों में मिलेगा। तो चलिए हम इसे भी जल्दी से इसकी 3G cutting किए देते हैं। इस 3G cutting को आप अपने लौकी के पौधे पर, खीरा और काशी फल के पौधे पर यानी पंपकिन के पौधे पर भी आप आसानी से इसे कर पाएंगे। इससे हमारे पौधे पर फल आने के ज़्यादा चांस बन जाते हैं। तो दोस्तों मैंने इस पौधे की पूरी तरह से 3G cutting कर दी है। करने के बाद में अब हम इसका अपडेट देखेंगे। कुछ दिन बाद हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे।
ये देखिए, पूरे पाँच दिन बाद हमने जो 3G cutting की थी बैंगन के पौधे की, वो पूरी तरह से 3G cutting सक्सेस हो चुकी है। और आप देख रहे हैं कि इस पर फूल आना शुरू हो गया है और एक ब्रांच में से तीन तीन ब्रांच निकलना शुरू हो चुका है। तो हम किसी भी पौधे की इसी तरह से 3G cutting को कर सकते हैं, चाहे वो बैंगन के पौधे हों, चाहे वो टमाटर के जो भी पौधे, उसकी 3G cutting आप करना चाहते हैं तो आसानी के साथ कर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं जो कि मैंने इसकी 3G cutting की थी तो पूरी तरह से अब इस पर फूल आना शुरू हो चुका है केवल पाँच दिन में। कुछ दिन बाद हम इसका अपडेट और देखेंगे। ये देखिए दोस्तों, पूरे पंद्रह दिन हो चुके हैं। पंद्रह दिन बाद इस पौधे पर फल आना शुरू हो चुका है, यानी पाँच दिन मिलाकर ये पूरे बीस दिन हो गए, पंद्रह दिन इसमें फल आने में लग गए। तो आप इसी तरह से अपने पौधे पर ज़्यादा फल ले पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। चैनल पर आप पहली बार आए हुए हैं तो मेरा आपसे अनुरोध है कि आप हमारे Rk gardening YouTube channel को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। Thank you.